इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Biological Diversity Act के बारे में, वो क्या था, किसके द्वारा बनाया गया था, क्यों बनाया गया था और उसका मेन फंक्शंस क्या है। सबसे पहले जानते हैं हम लोग Biodiversity क्या होता है। Biodiversity का मतलब जैव विविधता। जैसे इस फोटो से आप देख रहे हो, देखो यहाँ पे हिरन है, हाथी है, गाय है वगैरह वगैरह, ये शायद कुत्ता है या वुल्फ है, जो भी है, ये चिकन है। तो इस तरह इसका मतलब क्या हुआ, अलग-अलग तरह का जीव जंतु जब साथ में मिल करके रहते हैं तो उसको हम लोग Biological Diversity बोल सकते हैं, मतलब कि जैव विविधता जिसको हिंदी में बोलते हैं वो। Biological Diversity Act जो है वो 2002 का है और वो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में आया गया था। पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा वो लागू किया गया था। क्यों लागू किया गया था? क्योंकि भारत का जो जैव विविधता है उसको बचाने के लिए, उसको प्रिजर्व करने के लिए और एक ऐसा मैकेनिज्म को लाने के लिए, एक ऐसा फंक्शन को लाने के लिए जो कि ये देखे कि जितना भी हम लोगों को Biological Diversity का जितना भी रिसोर्सेस मिला हुआ है, जो भी हम लोग को उसका जानकारी है, वो सब में बराबर रूप से बटे। इसका मतलब क्या, जैसे कि मान लेते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसी जनजाति के थ्रू ये पता किया कि एक पेड़ है, उसका जो छा उसका जो पत्ता है वो खाने से कैंसर का ट्रीटमेंट होता है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करेगी, वो सबको बता देगी और यहाँ तक कि वो उसका दवाई वगैरह बनाएगी जिसके कारण कि जो भी कैंसर हो रहा है जिस जिस व्यक्ति को, उसको उसके उससे लाभ मिल सके। तो यही हो गया इक्विटेबल शेयरिंग, मतलब बराबर में शेयरिंग करना, ठीक है। ये जो एक्ट बनाया गया था ये इसलिए बनाया गया था कि हम लोगों ने, मतलब कि भारत सरकार ने Convention on Biological Diversity नाम का एक यूनाइ एक इंटरनेशनल, एक अंतर्राष्ट्रीय संधि पे साइन किया था, इसलिए इंडिया ये कन्वेंशन लेकर के आया, ये एक्ट लेकर के खुद से आया, ठीक है। 2003 का एक्ट नंबर 18 था ये, और ये पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लागू किया गया था, उसको पास किया गया था। ये 2003 से लागू किया गया है और इसका स्टेटस जो है अभी ये अभी लागू है, मतलब ये चालू है अभी, ये वाला एक्ट अभी काम कर रहा है, ठीक है। Biodiversity को इसके अंतर्गत जैसे हम बताए, यही बताया गया है कि जितना भी जीव जंतु में विविधता हो सकता है, जैसे कि गाय, बकरी, भैंस वगैरह वगैरह, और जो भी स्पीसीज़ है, मतलब जितना भी जैसे कि इंसान हो गया, फिर आपका जो भी स्पीसीज़ है वो अलग-अलग इस तरह का स्पीसीज़ उसको Biological Diversity में हम लोग गिन सकते हैं, biodiversity में उसको हम लोग गिन सकते हैं। बायोलॉजिकल रिसोर्सेज क्या हो गया, तो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज जिसको कि हम लोग को बराबर बराबर में बांटना है, वो हो गया जितना भी जीव जंतु है, जितना भी आपका आ, पेड़ पौधा है, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया, वायरस वगैरह हो गया, या उससे जो भी जितना भी चीज़ें निकल रही है जिसका कि कुछ वैल्यू है, जो कि कुछ आ, कुछ इकोलॉजी में, जो कि कुछ हमारे वातावरण में कंट्रीब्यूट करता है, तो वो सब चीज़ें मिलकर के बायो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज कहलाया जाएगा, ठीक है। इसके अंदर कुछ कुछ biodiversity अथॉरिटी का एस्टेब्लिशमेंट किया गया है, जैसे कि जैसे कि नेशनल biodiversity अथॉरिटी का इस्टेब्लिशमेंट किया गया था और ये ministry of environment and forest के अंतर्गत आया, 2003 में इंप्लीमेंट किया गया था, ताकि ये जो Biodiversity Act है उसके बारे में ये इंप्लीमेंट कर सके, उसके बारे में ये देख रेख कर सके, ठीक है। 29 राज्यों में स्टेट Biodiversity Act का, स्टेट biodiversity बोर्ड का इस्टेब्लिशमेंट किया गया है और करीबन रीजनल लेवल पे, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट वगैरह हो गया, पंचायत वगैरह हो गया, तो उस तरह का करीबन इकतीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर बायोलॉजिकल मैनेजमेंट कमेटी का इस्टेब्लिशमेंट किया गया है। अब इन सब का क्या फंक्शन है, ये जो बेहतर biodiversity अथॉरिटी बना, बोर्ड बना, उसका मेन फंक्शन क्या है कि इसका मेन फंक्शन है कि वो गवर्नमेंट को ये एडवाइस दे कि कैसे हम लोग जैव विविधता को बचा सकते हैं। जैसे कि गवर्नमेंट को बोलेगा कि आप ज़्यादा बकरी को मत मारिए, या आप ज़्यादा पाठा को, या फिर आप ज़्यादा हिरन को मत मारिए वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इस तरह से बता सकता है, या फिर वो बता सकता है कि कैसे आप अलग-अलग कम्युनिटी में अलग-अलग जी जनता के बीच में ये इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, उसको अवेयर कर सकते हैं, ठीक है। फिर ये एडवाइस करेगा गवर्नमेंट को कि बताने में कि जितना भी बायो बायोलॉजिकल हेरिटेज है जो हम लोगों का, जैसे कि वेस्टर्न घाट हो गया, जैसे हम लोगों का कोई जंगल है उसको कैसे हम लोग बचा सकते हैं, कौन सा जंगल ज़्यादा बचाने में फ़ायदा है, तो इस तरह सिचुएशन में। उसके बाद अगर कोई आ, अगर कोई जनजाति या हमारा जैसे हमारा जैसे योग है या फिर कुछ और है हमारा जो जैसे हम लोग बोलते हैं कि पेड़ पौधा का जड़ वगैरह से हम लोग काफ़ी मतलब जितना डिजीज़ वगैरह उसको हम लोग ट्रीट कर सकते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में आईपीआर जो है वो आईपीआर बहुत बड़ा टॉपिक है, तो उसको हम नहीं बता सकते हैं अभी पूरा। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट आईपीआर को अगर कोई इशू करता है या हमारा जो ट्रेडिशनल नॉलेज है, हमारा जो पद्धति है उसको अगर कोई छूना चाहता है या उसको अगर कोई यूज़ करना चाहता है तो हम लोग कैसे उसको अपोज कर सकते हैं वगैरह वगैरह, ठीक है। अब आईपीआर के बारे में ही ये वाला एक पैरा है तो उसके बारे में बताते हैं। अब कोई भी फॉरेनर, मतलब कोई भी विदेशी या फिर जो कि इंडिया में नहीं रहता है या फिर कोई फॉरेन कंपनी, अगर उसको कुछ परमिशन लेना है, अगर कुछ उसको हमारे यहाँ से जानकारी चाहिए या हमारा कैसे हम लोग जैसे होता है ना कि पत्ता उत्ता खा के हम लोग कैसे ठीक हो जाते हैं, उसके बारे में अगर उसको जानकारी चाहिए या उसके बारे में उसको सर्वे करना है या उसको अगर बेचना करना है, तो सबसे पहले उसको क्या करना पड़ेगा, नेशनल biodiversity अथॉरिटी से परमिशन लेना पड़ेगा। अगर वो परमिशन देगा तभी वो नेक्स्ट स्टेप में जाएगा और फिर वो स्टेट बायोडा स्टेट biodiversity बोर्ड से परमिशन लेगा, उसके बाद भी वो काम वह कर सकता है, ठीक है। अगर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के बारे में बात करें तो ये मतलब एक आपको लाइसेंस देता है कि आप लोग उसको, आप उसको पेटेंट कर सकते हो, आप उसको दूसरे को यूज़ नहीं करने दे सकते हो वगैरह वगैरह, ठीक है। हालांकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है, बस मैं छोटा मैं आपको बस इतना ही बता सकता हूँ। एंड हालांकि अगर कोई भी कंपनी या कोई भी नॉन रेसिडेंट इंडियन या कोई भी आ, विदेशी अगर वो कोई जर्नल या सेमिनार या फिर अपना एक कोई भी उसका बुकलेट आया उसमें अगर पब्लिक पब्लिकेशन करना चाहता है जो रिसर्च के बारे में, तो उसमें एनबीए का परमिशन नहीं चाहिए, नेशनल Biodiversity Act का परमिशन नहीं चाहिए।
भारत का जितना भी जानकारी है, मतलब जो ट्रेडिशनल जो हमारा बड़ा बुजुर्ग बोलते बताते आ रहा है हम लोग को, या फिर कोई भी बायोलॉजिकल रिसोर्सेज से रिलेटेड अगर कोई भी जानकारी वगैरह है जो अगर किसी को भी यूज़ करना है और उसके लिए वो पेटेंट करना चाहता है, मतलब पेटेंट का मतलब ये हुआ कि सिर्फ वही यूज़ कर सकता है, तो इसके लिए सबसे पहले उसको एनबीए का परमिशन लेना पड़ेगा। अगर वो एनबीए का परमिशन नहीं लिया तो वो नहीं यूज़ कर सकता है, मतलब नेशनल Biodiversity Act का अगर वो परमिशन नहीं लिया तो वो नहीं यूज़ कर सकता है। आई रिपीट, वो नहीं यूज़ कर सकता है। और जब एनबीए परमिशन देना चाहेगा तो वो एनबीए का हाथ में है कि वो क्या क्या वो शर्त रखता है, यहाँ तक कि वो शर्त रख सकता है कि जो भी आप इसको यूज़ करोगे, ठीक है, आप आपको पेटेंट के लिए देते हैं, लेकिन आप इसको बराबर बराबर सब में शेयर करोगे, कोई भी व्यक्ति को आप इससे दूर नहीं करोगे, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग बेनिफिट शेयरिंग का। बेनिफिट शेयरिंग का मतलब क्या कि कोई भी टेक्नोलॉजी अगर किसी के पास आ गया, जैसे कि जनजाति के पास या फिर कोई बहुत बड़ा रिसर्चर है उसके पास कुछ नया टेक्निक टेक्निक आ गया जिसके जिसके कारण कि हम लोग कैंसर का इलाज कर सकते हैं या फिर हम लोग कुछ और भी डिजीज़ का इलाज कर सकते हैं, तो ऐसे टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र करना वो बेनिफिट शेयरिंग में आ गया। उसके बाद जो भी जो भी सोर्स एरिया, जो भी फॉरेस्ट वगैरह, जो भी एरिया से आपको प्रोडक्शन मिल रहा है, रिसर्च कर रहे हैं, उसको शेयर करना, जो भी पैसा या फिर जो भी नॉन बिना पैसा का या फिर आपको पब्लिकेशन कोई कर दे रहा है, आपका कोई एडवर्टाइजमेंट कर दे रहा है, तो उन सब चीज़ों को शेयर करना। और अगर आ, कोई आप वेंचर कैपिटल फंड लगा रहे हो कि आप जो भी आ, काम कर रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट काम है मानव जाति के लिए, तो इस इसके इसमें जो भी फ़ायदा होगा वो आप आ, सबके साथ शेयर कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें बेनिफिट शेयरिंग में है। अब मान लेते हैं कोई बहुत बड़ा होशियार आदमी कुछ बहुत बड़ा रिसर्च किया, ठीक है, और वो बिना एनपीए का परमिशन का पेटेंट तो वो ले नहीं सकता है, बट वो अगर कुछ ऐसा काम किया जो कि एनबीए उसको करने से मना कर रही थी या या फिर वो Biological Diversity Act के खिलाफ किया, तो उसमें क्या पेनल्टी उसको मिल सकता है। तो ऐसा व्यक्ति अगर वो दोषी पाया गया तो उसको मैक्सिमम या फिर मैक्सिमम उसको पाँच साल का सज़ा या फिर दस लाख रुपया फाइन, या फिर अगर कोई भी ऐसा काम किया जो कि दस लाख से भी ज़्यादा है और उसको जैसे मान लेते हैं कि वो पूरा जंगल को काट दिया, ठीक है, और जंगल का दाम था एक करोड़, तो उससे अगर गवर्नमेंट चाहे या अगर कोर्ट वगैरह चाहे तो उससे एक करोड़ रुपया वसूल सकती है। बोलेगी कि देखो आप इतना इतना ज़्यादा हार्म कर दिए हो, आप इतना ज़्यादा हानि कर दिए हो कि आपसे एक करोड़ रुपया लेना ही पड़ेगा, ठीक है। और हो सकता है कि वो एक करोड़ नहीं दे सके तो क्या होगा, तो फिर उसको इम्प्रिजनमेंट कर देगा, उसको ऐसा आ, मतलब जेल में डाल दिया जाएगा जो कि नॉन बेलेबल होगा, वो कभी बेल नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा सिचुएशन यहाँ पर पेनल्टीज़ में बनता है कि पेनल्टी आपको अगर लगेगा तो बहुत गंदा वाला लगेगा, ठीक है। तो ये था अपना कंजर्वेशन ऑफ सॉरी ये था अपना Biological Diversity Act 2002। एंड आई होप कि ये वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला, काफ़ी कुछ सीखने को मिला। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप दोस्तों के साथ इसको लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, कुछ भी पूछना है बताना है तो कमेंट कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you very much.